UP सरकार में मंत्री Bhupendra Singh Chaudhary जी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है बातचीत के लिए। सर, जिस तरह से कानपुर में हिंसा हुई और गिरफ्तारी भी हो रही है, लेकिन इस घटना को आप किस तरह से देखते हैं? चूंकि सवाल उठने लगे हैं UTTAR Pradesh पर कि आखिरकार जब प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, राज्यपाल, मुख्यमंत्री वहां पर मौजूद थे तो पत्थरबाजी हुई कैसे?
ये तो जांच का विषय है, पुलिस इसमें जांच कर रही है, लेकिन मैं आप लोगों के माध्यम से पूरे प्रदेश की और देश की जनता को विश्वास दिलाना चाहता हूं कि UTTAR Pradesh की सरकार माननीय योगी जी के नेतृत्व में बेहतर कानून का राज लागू मतलब राज करने के लिए हम लोगों ने बहुत अच्छा काम किया और पिछले पाँच वर्षों में अपराध में और सारे इन विषयों में कमी आई है। और जहां तक सांप्रदायिक दंगे हैं, सांप्रदायिक दंगे हमारे राज्य में पिछले पूरे पाँच वर्षों में इस बार कोई दंगा नहीं हुआ। कुछ लोगों ने अराजकता की है, पथराव किया है, कानून मतलब वो अपने हाथ में लेने का काम किया है। सरकार और UTTAR Pradesh की पुलिस पूरे संकल्प के साथ उन सब विषयों को लेकर आगे बढ़ रही है। और जिन्होंने इस कानपुर में अराजकता पैदा करने की कोशिश की है, उनके खिलाफ निश्चित रूप से कार्रवाई, उन संस्थाओं के खिलाफ भी और उन व्यक्तियों के खिलाफ भी कार्रवाई, दंडात्मक विधि सम्मत कार्रवाई होगी। और मैं निश्चित रूप से कह सकता हूं कि हम लोग बेहतर राज, कानून का राज कायम करने में सफल रहे हैं और आगे भी रहेंगे।
ऐसी तस्वीरें देखने को नहीं मिलती UTTAR Pradesh में कि पत्थरबाजी हो, लेकिन आपको लगता है कि जिस तरह से बयान पार्टी की प्रवक्ता की तरफ से दिया गया और सस्पेंड भी पार्टी ने कर दिया है, उस बयान की वजह से ही UTTAR Pradesh में पत्थरबाजी हुई?
नहीं, ऐसा मुझे नहीं महसूस होता, लेकिन मैं निश्चित रूप से ये कह सकता हूँ, मेरा अपना निजी मत है ये कि हमें सभी धर्म का सम्मान करना चाहिए और हमारे देश में सभी जाति समुदायों के धर्मों के लोग हैं, सभी हिंदुस्तान के नागरिक हैं, सब मिलकर रह रहे हैं। हमने हिंदुस्तान के विकास के लिए, देश के विकास के लिए, प्रदेश के विकास के लिए सबने मिलकर काम किया है। और प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री जी का और देश के प्रधानमंत्री जी का भी संकल्प है, सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास, इस सिद्ध फार्मूले के साथ हम लोग बढ़े हैं। और सरकार की जितनी भी लाभार्थी परक योजनाएं हैं, हमने कोई भेदभाव नहीं किया है, हम सबको साथ लेकर चलने में हमारा संकल्प है और देश के प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में UTTAR Pradesh को आगे लेकर चलेंगे, एक विकासशील विकसित UTTAR Pradesh बनाएंगे, ये योगी हमारे मुख्यमंत्री जी का संकल्प।
आखिरी सवाल कि जिस तरह से लगातार बीजेपी सरकार पर आरोप विपक्षी पार्टियों की तरफ से लगाया जा रहा है कि एक तरफा कार्रवाई की जाती है और एक समुदाय पर लगातार निशाना साधा जाता है, टारगेट किया जाता है।
नहीं, आप पिछली सरकारों के समय अगर आप 2014 से 2012 से 17 तक का जो लोग आरोप लगा रहे हैं, उनकी सरकार राज्य में रही है, उनका आप ट्रैक रिकॉर्ड देखो, किस तरह की आपराधिक गतिविधि रही पूरे प्रदेश भर में, किस तरह की सांप्रदायिक पूरे तनाव में UTTAR Pradesh पाँच साल में रहा। हमारी सरकार में कानून का राज है और सब लोग मिलजुल कर रह रहे हैं। इस तरह की घटनाएं सभ्य समाज के लिए ठीक नहीं है और सरकार योगी जी के नेतृत्व में हमारे प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री जी निश्चित रूप से कानून का राज कायम रहे, इसके लिए प्रयास कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। और आपने देखा होगा जो भी दोषी हैं, जिन्होंने ये अराजकता की है, उनके खिलाफ, उन संस्थाओं के खिलाफ, उन सब व्यक्तियों के खिलाफ विधि सम्मत कार्रवाई सरकार करेगी।
बहुत शुक्रिया। देखिए, साफ तौर पर कहना है कि कानपुर हिंसा मामले में जो भी दोषी होगा सरकार उसे बख्शेगी नहीं, चूंकि UTTAR PRADESH में कानून का राज है। कैमरा पर्सन राहुल के साथ मैं स्वाति पाठक, Bharat Samachar, दिल्ली।